हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अब गुंजिल गड़ से थी इसके अलावा कोई और डिटेल सर नहीं और कोई डिटेल नहीं है सिर्फ गीता दया के रिकॉर्ड निकलवाओ और फिर से चेक करो हो सकता मेरा शक्स सही साबित हो शायद गीता इस साजिश में शामिल हो और बाद में इस साजिश बदल दी गई ह यह लड़का गोद लेने वाला ड्रामा तुमने रचाना नुपुर मुझे चाचा जी की प्रॉपटी से दूर रखने के लिए क्या पापा ने कोई वसीहत बनाई थे तुझे क्यू पता करना है तुझे चाचा जी एक पैसा नहीं देने वाले थे तू अच्छी तरा जानत समझें यहां यह कुछ तिन पहले आया था यहां पर यह दो मोबाइल्स लेकर जी मैने उसे बोला भी था कि बहुत पुराने मॉडल के हैं इसके तो खरीदार मिला भी मुश्किल होगा मझे मगर जो उसको रेट बोला था वो मन्जूर नहीं था निकल गया बिना बेचे इस घंश्याम सहो को तum कितनी अची तरह से जांते हो टेक्सी चलाता है बस इतना ही जानतों अजीत वर्मा जी कभी इता णिने इस नाम को कोई जिक्र किया गीता जी कि कहौँ गॉण जिलकड़ का रहने वाला य यह जीत वर्मा गीता ने तो कभी इस बारे में जिक्र ही नहीं किया और ना ही कभी उसने अपने माइके के बारे में बात की ना अच्छी ना बुरी कभी उन्होंने अपने पती के बारे में कोई बात की अच्छी या बुरी जी नहीं जैसे नूपूर को शिकायत थी अपने करोड़ पती पिता से कि उन्होंने उसे कुछ नहीं दिया क्या पता ऐसी ही शिकायत गीता जी को अपने पती से कि इतना करोड़ पती आदमी घर का सारा काम हुने करना पड़ता है कोई एशो अराम नहीं हाँ हो सकता है और किसको नहीं होगा भला पर कभी भी हमने गीता को महंगी साड़ी पैने या महंगे गहने पैने हुए नहीं देखा, हमेशा से उसका कान गला सुना सुना ही रहता था, वही दो जोड़े कपड़े पर कभी भी उसने इस बारे में शिकायत तक नहीं की, और जैक किशन जी ने कौन सी लाटसाफ वाली ज अचान है, और कुछ खास थे क्योंकि तब ये बातें फोन पर कता ही नहीं हो, दरसल तब बातें होंगी ही ने मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप मुझे धंका रहे हैं और मुझे लग रहा है कि चोर की दाड़े में तिनका फासा ये बैंक खाते के डीटेल्स, ये प्रॉपर्टी के कागजात और किराय के खाते सब कुछ हैं, जो बारा लाक रुपे कम हैं, अगर उसके अलावा एक पैसा भी यहां से वहां नजर आ जाए तो फासी पर चड़ा दीजेगा मुझे और वसीयत कहा है? मैं आपसे पहले ही बता चुका हूँ कि वसीयत नहीं है चाजा जी मुझसे बिना पूछे एक FD तो बनवाते नहीं थे वसीयत क्या बनाते? और एक बात और बता दूँ ये जो बच्चा गोद लेने का ड्रामा हो रहा है न ये सब मन गढ़न थे हैं ये नुपूर की रची हुई चाल है आनं! हमें पता है किया लगता है? मुझे पता है आप लोगों को लगता है कि चाजा चाजी का कतल मैंने ही किया है और मैंने ही 12 लाक रुपे चुराएं नहीं बलके हमें लगता है कि तुमने और नुपूर दोनों ने मिलकर कोई साज़िश रची और तुमारे इस साज़िश में चैटिस गड के गौंजिल गड का कोई अजीत वर्मा भी शामिल था शायद गीता धया भी शामिल थी और निशाना थे तुमारे चाचा जैकिशन धया जो किसी पर भरोसानी करते थे किसी को अपनी प्रॉपर्टी सुंगने तक नहीं देते थे इसलिए तुमने और नुपूर दोने ने सोचा क्यों ना प्रॉपर्टी आदिया बाट ले इसलिए जैकिशन धी के साथ साथ गीता जी को भी रास्ते से हटा दिया गया इससे बड़ी बक्वास मैंने आज तक नहीं सुनी अपनी जिन्दगी में और हम हरो सुनते हैं और देखते भी हैं सांप और नेवले को हाथ मिलाते हूँ अनन्द धया पैसे में बड़ी ताकत होती है पैसा बड़ों-बड़ों को लालची बना देता है यह बात छुपी नहीं थी कि जैकेशनजी नूपूर से खफा थे और यह बात भी काफी जाहिर थी जैकेशनजी तुस से भी कोई बहुत जादा खुश नहीं थे तू उनकी प्रॉपर्टी का बहुत जादा फाइदा उठा रहा था और यह जो तरह इमांदरी का नाटक है ना अब उसका पढ़दा फाश हो चका आनद मिस्त्री राम भजन ने जैके शंजी से डारेक्ट बात क्या कर लिए दुकान खरीदने के बारे में तू तो मतलब जलकर राख हो गया तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझसे बिना पूछे सीधे चाचा जी से बात करने की और ऐसी क्या पट्टी पढ़ा दी तुने जो वो दुकान तुझे आदे दाम में बेचने को तयार हो गए आनन्द जी कोई पट्टी नहीं पड़ा ही हमने देखे जे किशन जी से हमारा संबन तब से है जब हम काम के तलाच में बाजार में एक साथ खड़े रहते थे दिहारी के लिए और तुम आज भी वहीं खड़े रहते हो और वो पूरे बाजार के मालिक है तुमारी आउकात नहीं उन से सीधे बात करने की हमने तो खाली दर्खास की थी जे किशन जी से अब अगर आपको कोई दिक्कत हो तो आप सीधे जे किशन जी से मिल लीजे आपको सब कुछ पता चल जाए जा आनन्द मैं कहे रहा हूं ना दुकान राम भजजन के नाम कर दो लेकिन चाचा जी हमें इस दुकान के सारे साथ लाग तक मिल सकते हैं मैं आठ लाग भी दिलवा सकता हूं और आप इस दुकान को राम भजजन को चार लाग में दे रहे हैं उपर से वो अभी सिर्फ दो लाग रुपे दे रहा है बाकी के रुपे कब देगा? देगा या नहीं देगा ये भी नहीं कह सकते इस सक्ट मैं तुमसे जो कह रहा है वो करो ये बेकार की बहत मुझे से मत करवान आप गलत कर रहे हैं चाचा जी अब गलत सही तू मुझे संजाएगा चाचा जी अगर आप ने ये दुकान एक बार उसके नाम ट्रांसफर कर दी ना तो वो बाकी के पैसे कभी नहीं देखा दो लाग का नुकसान मेरा होगा ना तेरी जेब से तो एक पैसा नहीं जा रहा आज का एस दुकान उसके नाम ट्रांसफर कर दो सिर्फ इसलिए क्योंकि राम भजन आपके साथ द्याड़ी मज़़ूर था कभी सिर्फ इसलिए क्योंकि वो उस वक्त मेरे साथ ख़़ा था जब मेरे पास दौला तरी थी राम भजन ने बताया मैं तुने कमीशन मंगा उसे अनन देया तु जितना खुद को बता रहा न उतना भी दूद का दुला हुआ नहीं है लेकिन दाल में उतना भी काला नहीं है जितना आप लोग खोज रहे हैं अगर नुपुर की सुनते रहेंगे न तो एक केश सुनवाई तक भी नहीं पहुचेगा उसी के बुने जाल में फस्ते चले जाएंगे देखते हैं इन कागजाद में कितने सचाई है और कितनी बुनाई कौन धसा गुआ है और कौन फसा रहा है पाद इस पर सिर्फ मेरा हग है सिर्फ मेरा तो आमे सब कुछ मिलेगा कि नहीं मुझे नहीं पता पुलिस तेकिकात कर रही है क्या तेकिकात कर रही है पुलिस किराय तो आज भी आनंदी जमा कर रहा है मैं कह रहा हूँ, यह पुलिस के हाथ करम करके सारा गेस्टंडा कर देगा तो, मुझे तु लेने के देने पड़ गे न, कमल मैले सब कहते हैं थे कि भाई को खा गई, अब कहते हैं कि बाप और सौतेली मा को खा गई दुनिया के सबसे बुरी औरत बना के रख दिया है मुझे वो दुनिया वालों के ऐसे कि तैसी, तेक, इससे पहले कि वाननत कुछ करे, तेरे बाप की जदाद पर हक जताए, तू सारी की सारी लगाम अपने हाथ में ले ले ले, इस तोलत को हासिल करने का सपना हमने कब से दे बंद कर, तो एक बार ना बस पैसे आजाने दे, करम गरम करारे कराने नों तो, फिर देख तो अपनी जिंदगी की सूरत कैसे बदलेगी, इस सारा पैसा जो तला यूँ पड़ा था किसी काम का नहीं था, हमारे काम आएगा, एक अच्छा घर होगा, अच्छी जिंदगी हो जैकिशन दईया और गीता दईया के नाम के हर एक पैंक खाते की छानबीन हुई, दईया परिवार की सारी प्रॉपर्टीज की रिजिस्ट्रीज खंगा ली गई, गोंजिल गड़ से हमें कोई ठोस सुराग मिलना अभी भी बाकी था, इस तरी सजी तवर्मों को लोग यहा उसके बाद एक बार भी नहीं लोटी, अब या तो यहां लोगों को वाके में कुछ याद नहीं, या फिर जान बूसकर कुछ छुपा रहे हैं, हमने गीता दईया के एक साल पहले के कॉलिकोर्स मंगवाए है, जब तक कॉलिकोर्स आते हैं, तुम लोग घुज जाओ, गों 15 सितंबर की दोपहर को जै किशन और गीता दईया के घर में कौन आया था, वो कौन जाना पहचाना शक्स था, जिसका खान पांच से स्वागत किया थो नहीं, और जिसने उन्हें मौत के घाट उता दी, और अब हमारे सामने आने वाली थी, एक और विजित्र पुखलाने व हमारे किसी भी सस्पेक्ट के फिंगर प्रिंट से मैच करते हैं, सर आपने हमें आनन दईया, उसके बेटे मोहित दईया और नुपूर के पती कमल हूडा के फिंगर प्रिंट भेजे थे, लेकिन ये फिंगर प्रिंट इन तीनों में से किसी से मैच नहीं करते हैं, तो फिर क सर ये दोनों पार्टी आनंद और नुपुर पे हमारी चील जैसी नजर है पर दोनों घरों में एक ही रोना है सर कि ज्यादा अगले को ना मिले और कतल की साज़िश का कोई जिक्रे नहीं हुआ कि किसी जानपेचान वाले को बेजाओ ये जानपेचान करवाई हो जैकेशन और कौन सा किराइदार 15 सितमबर से कुछ दिन पहले आप बाद में घर छोड़कर गाइब हुआ है हो सकता है कि आनंद ने किसी किराइदार से एकाम करवाया उसे का होगा बारा लग की रगम गाइब कर देना सुबारी की रखाम अब किराइदार होगा तो मकान मालिकों से जान यह अजीत वर्मा इसे हम जानते हैं यह फरार और यह मनोर सौंटा और सुधीर पटेल असर इन तीनों का अड्रस गौंजिल गड़का है अजीब है सर आनंद और नूपूर यह दोनों ही गीता के बैग्राउंड के बार में कुछ नहीं जानते थे जबकि गीता अपने चला कि हम ही से ढूंड रहे हैं इसने पना फोन स्विच आफ कर लिया और मनुहर सॉंटा इसका भी फोन स्विच आफ और सरी सुधीर पटेल इसका फोन ओन है पर अभी तक मैंने से कॉल नहीं किया है और हम कॉल करेंगे भी नहीं हम सीधे गौंजिल गड़के लिए रवान सब्सक्राइब को इनकी लोकेशन किया थी और कतल की दुपहर 15 सितंबर को इनकी लोकेशन किया थी और यह भी पता करो कि इन तीनों नंबर्स का आनन और नूपुर से को नेक्शन है अगर है तो कि विल्बब देना यह जार अज़र सुधिर पिटल का पता चल गया है यह गोंजल यड में जोहरी की दुकान चलाता है हमारे आद में उस पर नजार अखेंगे उठालो से यह तो गीता लगती है लगती नहीं गीता ही है और 11 जून 2016 चार मेने पहले तुम्हारी इससे बात हुए थी और उसके बाद चार बार बात हुए हाँ साब बात तो हुई थी पर माजरा क्या है साब गीता ठीक तो है गीता मर चुकी है क्या गीता दैया और उसके पती या कृशन दई है दोनों का कतल हो चुका क्या हो गया यह सब गीता के साथ यह पर आप लोग मुझे की उठा के लाएं यहां पर तुम गीता को किसे जानते हो साब गीता हमारे साथ स्कूल में बढ़ती थी फिर उसके माबाब चल बसे तो वो अखेली रह गई एक कुछ 19 साल पहले की बात है फिर एक दिन अचानक गीता भी कहीं चली गई किसी को पता नहीं चला वो कहां चली गई और फिर अचानक 19 साल बाद गीता ने तमें फोन किया है इतिफाह हां साथ इतिफाह कि नुटा है हम एक कारीगर है चंदर जो फरीदा बाद गया था एक काम से तो इतिफाह से घ navy और जब उसे पता चला कि वह दो उसने उससे मेरा नमबर ले लिए और मुझे फोन किया कि वर्व कि क्वal बोल रहा हुआ हटाऑ कॉन बोलि रहाँ है गिता कौन गीता सॉंटा गीता सौंटा हम एक ही क्लास में थे याद आया कुछ अरे अरे गीता, अरे बाफ रे, इतने सालों बाद तुम कैसे हो सुधीर, सब ठीक तो है हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम बताओ कहा गया वोगी थी तुम राइपूर चली गई थी, वहाँ एक साप थे, उन्हीं क्या काम करती थी बस वही अपने साथ मुझे फरीदाबाद ले आए, बहुत लंबी कहानी हैं बताओंगी कभी पिछले उन्ने सालों से फरीदाबाद में ही हूँ, यह मेरी शादी हो गई थी फरीदाबाद, वहाँ पर तो मेरा कारीगर गया हुआ है काम से तुमारे कारीगर से ही तो तुमारा नंबर मिला, वह बाजार में किसी से बात कर रहा था, उसने गौंजिलगड का नाम दिया, मैंने जैसे ही अपने गाउं का नाम सुना तुरांद उससे बात की, तो उससे पता चला वह तो तुमारे भाह काम करता है, मैंने उससे तुमार नमबर लिया और तुरन फोन गुमा लिया इतने सालों भाद अपने गाउं के किसी से बात कर रही हूं सुधी, मनोहर और अजीत कैसे हैं गाउं में ही हैं? हाँ सब यही है दोनों का नंबर दो ना मुझे फिर उसके बाद दो तीन बार मेरी बात हुई थी कीटा से मैंने एक ही बार कॉल गिया था वो मनोहर और अजीत का नंबर देने के लिए यह मनोहर सौंटा गीता का दूर करिश्यदार है आप कजीन कह सकते हूं से और अजीत वर वैसे मनोहर मुझे दिखा था साब दो अपते पहले मार्केट में मेरी बात भी हुई थी उससे और अजीत से क्या अजीत की तरह तो भी मेला नक्सलियों के साथ चोटा मुटा व्यापरियों हलेक देखे जूट नहीं बोलूँगा हर व्यापरी की तरह मैं भी हपता परता ह अब जानते हैं क्या कैसे होता है पर इससे आगे मेरा उनसे कोई समर नहीं है यह जीत वर्मा और मनोहर सौनता यह गय थे फ्रीदबा इतना पता है मनोहर गया था गीता से मिलने उसके बाद अगस्त में उसकी बेटी की शादी हुई बहुत धूनदाम से की थी उसने अपनी मुझे नहीं खनका पर बाद में ख्याला है कि पहले तो अपना राशन पानी भी बहुत मुश्किल से जुटा पाता था मनोहर अब तो शादी से पहले उसने घर की मरमद भी करवा ली थी यह समझ नहीं आया इतना पैसा आया कहां से मनोहर के बास मनोहर के हाथ ही जो पैसा लगा था преступेणभाद से लोटने के बाद असके पास यह पैसा आया था मनोहर शायद जुलाई मैं गया था फृरिदाबाद तीन चार दिनों के लिए उसके बाद अगस्त में उसके बेटी की शादी हुई थी तो हाँ, आप ऐसा कह सकते हैं पर सच कह रहा हूं साब आपके बोलने के बाद ही दो और दो चार हो रहे हैं ये मनोहर जा कहां सकता है? कहां सोब सकता है यह? मैं कहा जानो लेकिन साब क्या मनोहर फरीदाबाद से इतने पैसे लाया था। लाखों और क्या गीता के पास इतने पैसे थे। पर सर्फ पिछने पर पास बहुत जादा पैसे थे उन्हीं पैसों से इसने अपने घर की मरम्मत कराई और अपनी बेटी की शादी भी करवाई पता करो इसकी बेटी की शादी कौन से गाउं में हुई इस मनोहर सुन्टे का मिलना हमारे लिए बहुत जरूरी सर्फ फोन रिकॉर्ड्स की अकॉर्डिंग मनोहर सुन्टा, अजीत वर्मा और सुधीर पतेल इन तीनों का नूपूर और आनन के साथ कोई कनेक्शन नहीं दिख रहा है सुधीर पेटेल का कहना है कि यह मनोहर सुन्टा जुलाई में फृरीदाबाद आया था, गिता से मिलने करेक्ट सर्फ, फोन रिकॉर्ड्स तो यही कहते हैं पर सर्फ पिछले तीन महीनों में अजीत और सुधीर का फोन लोकेशन फृरीदाबाद नहीं दिखा है सुधीर पेटेल की बेगरण हमने चक की है, लेकिन यह अजीत वर्मा भी भी फरा रहा है और यह मनोहर सुन्टा, जब यह फृरीदाबाद से लोटा था तो इसके पास बहुत सारे पैसे थी हो सकता है इसे आनन्द या नुपर ने खरीद लिया, पूरे चांसेस हैं कि इसे आनन्द ने खरीदाओ परसर, 15 सितंबर की दोपहर से ना ही सुधीर और ना ही अजीत का फोन लोकेशन फईदाबाद शो कर रहा है लेकिन सर मनोहर सॉंटा, इसका फोन सितंबर महीने के तीसरे हफते से स्विच ओफ आ रहा है इन तीनों के नंबर्स और फोन की ट्रेकिंग जारी दखो, ये भी हो सकता है ये काम आजीत या मनोहर ने अपने किसी जान पहचान वाले से करवाया पहार से जो साहब लोग आए उनको बोलो तुरंट लोट जाएगा उनका लेकिन क्यों? बता नहीं साब जी, कलदल के सरदार के पास वो दो बहर वाले साहब लोगों की तस्वीरे थी कहीं समें अजीत वर्मा का हाथ तो नहीं संत्रा हूँ? ना किसी अजीत वर्मा को नहीं जानता साब जी अब टीप दे रहे हैं इसलिए बता रहा हूँ मेरी कबर पक्की है, कभी भी हमला हो सकता है बड़ा वाला और टार्गेट आप और विनो दोनों है जगनाब हम पीछे तो नहीं हटने वाले हैं सर प्लीज, सिर्फ अभी के लिए एक अदम पीछे अटा लिजी सर जब तक आपके वास फोर्स पोचेगी देर हो सकती वक्त सही नियस ली कहा रहा हूँ सिर्फ अभी के लिए आप प्लीज वापस लोट जाएगे हम वापस नहीं जाएंगे तुम्हें एक तीन तुरंट भेजो एक तीर से दो निशाने लगेंगे ये नक्सली टोली भी मिलेगी और ये अजीत वर्मा भी सर इतना असान नहीं है अजीत वर्मा इस अटाग के पीछे है या नहीं ये बात अभी कन्फर्म नहीं और इस अटाग के नतिज़े काफी गहां तक हो सकते प्लीज मेरी सिचुएशन समझे मैं आप से वादा करता हूँ आपको अजीत और मनुहर दोनों ला कर दूँगा सर एक कवर टीम भेज रहे हूँ आप प्लीज वापस लॉट से सर हमारे यहां रुक कर नक्सलियों का सामना करना बंता तो है लेकिन हमारा ऐसा करना जगन की पूजिशन के लिए खत्रा हो सकता है हम लाटे तो खाली हाथ थे पर एक चीज पक्का समझ आ गई थी कोई तालुक था जो 19 साल पहले छोड़ाई थी मनोहर सॉंटा अजीत वर्मा और सुधीर पटेल इन तीनों के बारे में मैंने नूपुर और आनन से पूछा साफ साफ मना कर दिया नहीं जानते और वैसे भी हां तो वो करेंगे नहीं और जिस तरीके से हम पर अटेक प्लैन हुआ उससे तो लगता है कि अजीत वर्मा ज़रूर शामिल है और इस वक्त ये मनोहर भी गायव है सर केस का क्रैप तो अभी भी बहुत दूर है लेकिन हम लाट कर उसी रास्ते पर आगे हैं जहां से हमने शुरुआत की थी प्रॉपर्टी अभी एक कातिल हमें बता सकता है कि सुपारी किसने दी और साजिस किसने रचे नूपुर ने आनन्द में या गीता ने या फिर ये तीनों शामिल थे और एंड मोके पर गीता के साथ दोखा हो तारिका सर इन तीनों का फुरीदाबाद में गीता के अलावा इसी और से कोई कॉटेक्ट नहीं है एक कॉल है सर मनोह सॉंटा ने क्या था जुलाई में फुरीदाबाद आने से पहले वैसे अभी ये फोन स्विच ओफ है इसकी डीटिल्स और लोकेशन मंगवा इमेल अमिल सुनियों आप एक बार नुपूर से बात तो कीजिए अभी तक आप ही सब कुछ संबालती आये हैं नुपूर को आपकी मदद के जरूत तो पड़ेगी है वह के लिए सब नहीं संबाल पाईगी आधी से ज्यादा जिन्दगी बीट की चाचा चाची को जहलने में अब इस को भी जहलू मैं नहीं जाने वाला उसके पास उसे आने तो कागजात मांगते हुए इसानी से हार नहीं मानूंगा मेरा हक है सालों की मेहनत है जाया तो नहीं जाने दूँगा लंबे अरसे तक ना मनोहर सोन्टा हाथ लगा और ना ही अजीत वर्मा ऐसा लगने लगा था कि हम इन दोनों तक कभी पहुंच ही नहीं पाएंगे पर बहुत जल्द इस केस में हल्चल होती दिखाई थी जल्द अजीत तुझे पता है तुझे ठोकना हमारे लिए कि इतना असाथ है उपर से इनाम मिलेगा वो अलगा पर तुझे जिंदा सिर्फ ये जानने के लिए रखा है कि फरीदबाद के गीता दहिया और उसके पती जैकेशन दहिया के मडर केस के सुपरी सिर्फ तुझे तुझे पादी गई थी या तुझे और मनवाड दोनों को किसी से कोई सुपरी नहीं मिली थी सब मैं तो गीता से अभी मिला एम जी गाए उसके मौत के खबर तो आप लोगों से मिली आभी तुझे अभी तुझे थिनद़ारा एम पूरी जिन्दगी तरपेगा वो हाल करे जब शुदिर के मेरा नमबर उसे देता तभी, उनीस साल पेले काफी पसंद करता था मैं उसको गीता, कहा हावा हो गई ते तुम इतने सालों बाद तुम्हारी हावा सुन रहा हूँ बस नसीब अजी पर इतने सालों में एक दिन ऐसा नहीं गुजरा जब मैंने तुम सब को यादना किया हो शादी हो गई तुम्हारी हम एक बेटी है तुम्हारी शादी के लालच में तो इतनी दूर आई थी हाँ फरीदा बाद एक बेटा भी था सुभाज पर अब नहीं रहा क्या हुआ उसे उसकी सोतेली बड़ी बहन के लालच ने मार डाला जी पता नहीं मुझे आके क्या मिला एक सुरक्षिस जिंदिकी के लिए मैंने बिना शादी के बच्चा करने से इंकार कर दिया बस एक यही शर्ट थी मेरी शादी हो परिवार हो इसलिए तु शादी की थी खैब तु ठीक तो है ना बस गुजारा हो जाता है कभी ऐसा लगता है जैसे सब कुछ होने के बावजूर कुछ भी नहीं है मेरी वे आलत कुछ ऐसी है गीता कहने को तो एक मोबाल की दुकान लगा रखी है लेकिन मुनाफ़ा ना के बराबर है मेरी मनोहर से बात हुई थी मैने उससे कहा था हो सके तो मिलने फरीदाबाद आ जाना तो माओगे कभी दुकान किसी के भरो से नहीं छोड़ सकता ना लेकिन हम बात करेंगे ऐसे ही दो बार बात हुई थी गीता से फिर गीता का नाम समते भाग क्यों खड़ा हुआ था वो तो मैं डर गया था साब कि फरीदाबाद की पुलिस मुझे क्यों पोच रही है वो भी गीता की बारे में गीता मर गयी है तो आप से मुझे पता चला अभी वो आय था ना खबरी उसको भी मैंने कुछ पूछा नहीं था मैं डर गया था साब इसलिए में भाग गया और भाग कर तुने अपने नक्सली आकाउं से बोल दिया कि फरीदाबाद पुलिस पर धावा बोलते वो तो नक्षिनियों को ये लगा था कि आप लोग पूरी फोज लेकर जंगल में घुसेंगे वो भी होगा बहुत जल्दी होगा पर फिलाल तो ये बता कि गीता और जैकेशन डबल माटर केस में तेरा क्या हाथ है सच बूलाओं साब मैं कुछ नहीं जानता एक मा का और दे रहा हूं सोच ले साब वो मनोहर गया था गीता से मिलने की बिए वो तो उसकी रिष्टे में भी लगता है वो हम जानते हैं आगे बोल वो आनिक बूत बहुत पैसा खरच कर रहा था साब तो कई उसे नहीं तो नहीं तो कुछ नहीं नहीं बोल रहा है इससे आगे कुछ नहीं जानता साब। विश्नो, एक-एक खड़ी, एक-एक पसली है, प्यार से कोटू। सब सच्दूरलों सब, सब, यकिन दो मेरा सब, इससे आगे कुछ नहीं जानता सब, सब। विश्नो, इससे अजीत वर्मा की इतनी फील्डिंग की हमें, और जब हात लगा, तो इससे कुछ नहीं मालू। ऐसा कैसे हो सकत है जगन? बलवाव साले से? कल शाम सेसी कुटाई हो रही है, अभी भी चल रही है, अगर डबल मटर केस में इंवाल्ड होता तो अब तक पक्का तूट चुका होता है, वैसे हम मनोर को भी ढूंड रहे हैं, उम्मिद करते हैं जल्दी हमारी रासत में होगा, फिर अंदी गली सर, अंदेरे में ही सही, पर हम आगे तो बड़े, अभी तक हम गीता के बैग्डाउंड से यही पता लगा पा रहे थे, कि गीता अपने गाउं, अपने गाउं के लोगों को बहुत मिस कर रही है, पर यह केसा खिर है क्या, यहां पर हर सुराग अंदी गली में जाकर दम तोड़ रहा है, अब नए स साब, साब मैंने क्या किया है, साब क्यों ले गा रहा है उजे पकड़ के, यह तो वाकिय अच्छी ख़बर, हम अभी निकल लेगा, गुर्प्री तो हुजा, जी मैं हूँ, तो मनोहर सॉंटा को कैसे जानते हो, नही मैडम, मैं किसी मनोहर सॉंटा को नही जानता, तो जुल किसी के 18 नमर और खरीदे गए मेरे नाम पर, पर मैडम, यह तो मैंने अपनी वरकर्स के ली खरीदा है, आपका कॉन सा बरकर यह नमर यूज करता है, मैं चेक कर वाता हूँ मैडम, यह तो रहूल दामोर का नमबर है, गुर्पेची, जो कही दिरों सब बंद है, कब से? यह मुझे सब चाहिए तुरत, इस केस की जड़ तक पहुचने का रास्ता काफी घुमावदार सावित हुआ, हमें इस रास्ते ने फिर एक बार गोंजिलगड पहुचा दिय, और यहीं हमें मिलने वाला था फृदाबाद के डबल मर्डर केस का सच, साब, किता मेरी दूर की र पहुच अफ करके गौंजलगड से गायब हो गया यह सच नहीं है साब, साब वो बगल वाले गाउं में फैट्री लग रही है, वहां मुझे दो महीने के लिए काम मिल गया था, इसलिए चला गया था साब, और रही बात फोन की तो मैंने साब को बताया साब, कि वो मुझे स तो साब ने पकड़ लिया मुझे, तो अब आग यह ना पकड़ में, अब साचोगल थे, किसने सोबारी दी थी, साब, साब इतना घिनोना इल्जाम मेरे पर मत लगाए, मैं गीता को क्यों मारोगा, साब उसने मेरी ऐसी मदद की, कि कोई सगी बहन भी नहीं कर सकती, मेरी ब कैसे हो मनोर भाया, अच्छा हूं, कितने साल बाद देख रहा हूं ना, तुम अपने गाहों से इतनी दूर कैसे चली आई, बस, किसमत ले आई भाया, आप सब की बहुत याद आती थी, कितनी बार गीता ने पून से का कि, कि फरीदाबाद मुसे मिलने आ जाओ, मैं आखिर उसके बाद उसने जो किया, मेरे तो होशोड काईसाद ये अपने एंजली की शादी के लिए गीता तुम्हारे पास इतने पैसे ये कुछ नहीं है भीया पैसे पैसे बहुत है पर मेरे किसी काम के नहीं लेकिन एकने सारे पैसे मैं कैसे ले सकता हूँ यह अपनी अंजली के लिए है, अंजली का जो जो दिल करे, उसे सब खरीद देना, और धूंध हम से शादी करना उसकी, मैं इसे बैग में पैक कर देती हूँ. मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है, कि गीता, जो 19 साल पहले गाओं छोड़के चली गई थी, अचानक से इतनी अमीर हो गई, और मेरे दिल खोल के मदद कर रही थी, उससे बोली, कि और चाहिए, तो बेज़े जक मांग लेना, साथ, मैंने पूरी जिन्दगी में इतने सारे पैसे एक साक नहीं देखे थे, 11 लाग, कुल मिलाकर 2 करोड 12 लाग 45 जार होने चाहिए, मतलब 12 लाग रुपे कम है, गीता ने तुझे 11 लाग रुपे दिये, या 12 लाग, 11 लाग साब, साब मैं घर जाके 5-5 बार गिना, अब बोले सारे का, सर ये राहुल दामुर 16 सितंबर कि सुबह को फईदाबाद छोड़ का कहीं चला गया, उसके रूमेट से बात की, तो पता चला, 15 सितंबर की रात को, वो कुछ 2 किलो चिकन लेकिया था, और उसने सब को पाटी दी थी, और जो सेलफोन वो यूज कर रहा था, उस सेलफोन की लोकेशन 15 सितंबर की दोपहर को पालमगंज सेल टावर के रेंज में और सर उसी रेंज में जेकिशन दहिया का घर आता है, तब तो इसमें कोई डाउट ही नहीं सारे का, ये राहूल दामोर ही हमारा टार्गेट है, काओना ये राहूल दामोर, वो फृदा वास से मिसिंग हा और तुम उसके टच में थे, स साब, मैं राहूल दामोर को जानता हूँ, जब मैं गीता से मिलने फरीदाबाद आया था ना, तो मैं उसके कमरे पे ही रुका था, बुलाया तो गीता ने था, लेकिन मुझे लगा कि पता नहीं उसके हालात कैसे हैं, या घर पे रुपने के लिए कहेगी या नहीं, जह दि कैसे हो मनोर भाया, अच्छा हो, कितने साल बाहत देख रहा हूँ ना, गीता, ये राहूल दामोर है, नमस्टे, मेरे घरवाली का मायका देवकुंच में है, तो राहूल दामोर वहां पे उसका पडोसी है, तो ये राहूल दामोर इसवक कहां पर है, परीदाबाद में या मुझे ये तो नहीं पता, लेकिन देवकुंच में उसका परिवार रहता है, मनोर, जिस वक्त गीता दाया ने तिजोरी से निकाल कर तुमें 11 लाक रुपे दिया, क्या उस वक्त उस कम्रे में, राहूल दामोर भी मावजूत? जी साब, था, था, हमें देखते ही जब राहूल दामोर भाग खड़ा हुआ, हम जान गए कि हमें हमारा टार्गेट पिल गया, अब सवाल ये था, कि क्या ही असली टार्गेट था, या महस किराए का टटू? चंद मिन्टों के लिए राहूल अपना गुना नकारता रहा, लेकिन फिर एकदम से, सब को छगल गया। मुझे बुरा लगा जो मैंने किया, नहीं करना चाहिए था। तमने जो किया, क्यों किया, कैसे किया, और किसके कहने पर किया? मनोहर भाहिया के मिलवाने के बाद में, गीता दिदी घर अकसर जाया करता था। वहां नाश्ता पानी होता और गीता दिदी मुझे बहुत प्यार से बात करती थी। एक बात वो मुझे बार बार पूछती थी कि क्या, गाउं में कोई लड़का है। जी हां, मैं हमेशा से ये कहना चाहता था कि गीता दिदी मुझे गोद ले ले, लेकिन कभी हिम्मत नहीं हो पाई। और उनकी जान लेने के हिम्मत जुटा ले तुमने। कैसी जान सर। गीता दिदी की कोई जिंदगी थी ही नहीं। मनवर भाईया के सामने उन्होंने खुद कहा था कि पैसे उनके किसी काम के नहीं है। पैसे पैसे बहुत हैं पर मेरे किसी काम के नहीं। आग मुझे सबी लोग की तरह पैसों की बहुत ज़रूरत थी। तू उस घर में पैसे चुराने किया था। जी साब करांठे बना रही हूं खाकर जाना जब तक खाओगे तब तक ये भी उठ जाएंगे मिलकर ही जाना जी दिदी मैंने घर वालों को बोल कर अख़ा दिदी एक प्यारा सा बारा तेरा सल कर कोई लड़का हो तो बताए मैं तो मैंनोर भाया को भी बोलने वाली हूँ गरीब से गरीब होगा तो भी चलेगा बस उसके मावा प्राजी हो मैं गोदले लूँगा कुछ आहिए राहूल कुछ आहिए राघ। च्रय को इंप अब कितने लिए तुमने एक लाग थे तब मालूम नहीं था लेकिन घड़ जाने के बाद दोनों बंडल गीने तो पूरे एक लाग रुपे थे इतने सारे पैसे लेकर कैसे जाता सा उचा कि अगर ले भी जाओ तो लगा कि पकड़ा ना जाओ तो मैंने तीजोरी की चाबी लिए उनके मोबाइल लिए और घर को बाहर से ताला लगा कर वहां से निकल गया उनके साथ क्या किया शौचाले के उसी के कोने में छुपा दिया था और लौकर के चाबिया वहां के बाद मैं गाओ भाग गया था देवकुंज चाबिया वही है म के बाद सिर्फ एक लाक रुपे चुराना बोलो कौन था वो कौन है वो अनन दैया ये नुपूर हुड़ा उंगलियों के निशान मैच हुए होंगे लॉकर की चाभी भी उसके घर से मिली होगी लेकिन मैं ये बात मानने को तयार ही नहीं हूँ कि राहुल ने सिर्फ एक लाक रुपे के लिए चाथा जी चाथी जी को मार दिया सर ये राहुल नुपूर से मिला हुआ है मैं लिख कर दे सकता हूँ और नुपूर लिख कर देगी कि तुम मिले हुए उससे जब कि सची है इस बंदेने तुम दोनों का नाम तक नहीं सुना पे रहे हमने उससे हर तरीके से पुछटाश की वाकई राहुल ने एक लाक रुपे चुराई थी माल लो अब इस बात को नुपूर का इसमें कोई हाथ नहीं थैंक्यों सर अच्छा हुआ जो आपने कातिल को पकड़ ली यह तो सारी जिंदगी सब बस शक की नजर से देखते रहते के सर यह जो मन पर से बोज उतरने का सुक है ना यह उस सुक से कई गुना जादा संतुस्टी दे रहा जो जो मुझे पापा की जाइजाद से मिले ली वैसे नुपर जी सारे पैसे पोट में जमाऊं ज़िए आपको यह पैसे में क्लेम करने होगे जब आपको वक्ली करेंगी तो सारी बात आपको समझा देविगे सर बढ़ एक बात काओं जे हमने कही बार ऐसा सूचा होगा कि कुछ ऐसा हो जाए जिससे कि पापा की सारी प्रॉपर्टी सारी जायजाद हमें मिल जाए कही बार गुष्से में बुरा भी सोचा पर इतना बुरा इतना बुरा होगा ऐसा नहीं सोचा था सब जाकिशन दहिया और गीता दहिया को जानने वाले सबी लोग बुरी तरह से चौँक गए जब उन्हें हत्या के कारण का पता चला पर ये कारण सच था राहुल दामोर अपने लालच के दलदल में धंस गया था लालच तरसल कई जुर्मों की नीव है लालच से पीडित इनसान बुरे काफी बुरे ख्यालात उस इनसान के लिए अपने जहन में ला सकता है जिसकी कोई चीज वो हासिल करना चाहता है जो उसके लालच को त्रिप्त कर सके पर ऐसे ख्यालात को अंजाम दे कर कुछ हासिल करके कोई इनसान वाके में त्रिप्त हो सकता है आसान सवाल नहीं क्योंकि यह बड़ी जाहिर सी बात लगेगी कि जिस इनसान के पास पैसे नहीं है उसे पैसे का लालच होता है और पैसे मिलने से उसका लालच त्रिप्थ हो जाता है और जिस इनसान के पास पैसे हैं उसे और पैसे चाहिए होते हैं उसे अपने पैसे को बचाने का लालच होत गलत करने के ख्याल को भी अपने जहन में नहीं लाना चाहिए ऐसा करने से जो हमें हासिल होगा उससे हमें खुशी मिलेगी यह ज़रूरी नहीं हम फिर मिलेंगे एक और दिल्चस्प के इसके साथ अगले हपते क्राम पेट्रोल सतर्क में चैहन हुआ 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 है